नमस्कार साथियो कैसे हो आप सब उमीद है मुझे सब स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे जी हाँ साथियो वंडर्फुल वेनर्टे के दिन मैं आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ MS PowerPoint की प्लेलिस्ट में जी हाँ साथियो आज जो PowerPoint की commands पर हम discussion कर रहे थे उसकी अंतिम वीडियो मैं तयार कर रहा हूँ अंतिम चैप्टर होगा जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं जो की तो साथियो आज वंडर्फुल वेनर्टे के दिन हम बात करने वाले हैं जोस पमांड पावर पॉइंट के अंदर अदर पमांड तो जी हाँ साथियो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा सुनकर पावर पॉइंट पर हमने डिसकेशन करना शुरू कर दिया है और मुझे उमीद है कि आपको इन वीडियो से कहीं न कहीं लाब जरूर होगा तो बस बने रहें आप मेरे साथ मैं आपको इसी तरहां नई नई जानकारियां आप तक उन्चाता रहूँगा मुझे उमीद है कि आपको मेरा यह प्रयास पसंद आएगा आए मिलकर हाथ मिलाएं सीखें और सिखाएं तो साथियो सूपर संडे के डिन आप अधर कमांड्स के बारे में जानकारी प्राप्ट करेंगे तो आएए अगास करते हैं इस बहत्तव पुरन वीडियो का ओफिस अशिस्टंट को क्लोज करने के लिए करेंगे तो ओफिस अशिस्टंट हमारा क्लोज हो जाएगा चैकेंड कमांड पर बात कर रहा हूं अगर आप करन्ट स्लाइड का अबजेक्ट स्लेक्ट करना चाहते हैं उसके लिए क्या कमांड अप्लाई होगी आइए जानते हैं तो करन्ट स्लाइड का अबजेक्ट स्लेक्ट हो जाएग अगली कमांड जानते हैं टोगल टेवल रीडिंग मैथड इसके बारे में जानेंगे प्रेक्टिकल जब करेंगे हम तो यह कमांड को अपलाई करकर भी आपको दिखाएंगे अभी सिरफ मैं MS पावर पॉइंट की कमांड पर बात कर रहा हूं ठीक है तो आप ऐसा ना सोचे हैं कि प्रेक्टिकल वीडियो दिख भी अगले सफसे आपको पहली प्रेक्टिकल वीडियो मने दोगी कमांड के ताथ जो फुमें मैंने आपको बताई थी अगली कमांड पर चलते हैं लेंड लेंड यह चोटी सी वीडियो पावरपोइंट की है जो मुझे लगता है आपको बहुत ही महतब पुरण होगी तो अभी के लिए इतना ही अब हम आपको मिलेंगे Wonderful Wednesday के साथ Wonderful Wednesday के दिन Practical Videos के साथ तो साथियो अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त जैहिंद जैभारत तो साथियो आज आपने Other MS Office Powerpoint के Other Commands के विशे में जानकारी प्राफत की और अगले भुद्वार को आपको Practical Videos में मिलेंगी तो बने रहें मेरे साथ